तो रात आठ बजे आई है बड़ी खबर, हरियाणा में आरक्षण को लेकर के फिर से हाई कोर्ट में होगी सुनवाई। इस वक्त की बड़ी खबर निकल कर आ रही है हरियाणा से। तो हरियाणा में आरक्षण को लेकर के फिर से पेच फंस गया है, बड़ी खबर है। जानेंगे खबर को विस्तार से। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हाई कोर्ट की खबरों के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। शुरू करते हैं वीडियो को। तो जी हाँ, बता दें कि हरियाणा में प्राइवेट नौकरियों में आरक्षण के कानून पर हाई कोर्ट दोबारा करेगा सुनवाई। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। तो हरियाणा के लोगों को प्राइवेट सेक्टर की नौकरियों में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण देने संबंधी हरियाणा सरकार के कानून पर दोबारा से सुनवाई की जाएगी। इस कानून के खिलाफ याचिका पर हाई कोर्ट ने सत्रह मार्च को फैसला सुरक्षित रखा था, लेकिन हाई कोर्ट इस मामले में अब दोबारा चार नवंबर से सुनवाई शुरू करेगा। हाई कोर्ट ने मामले में फैसला सुनाने से पहले याची पक्ष औद्योगिक संगठन से इसको स्पष्टीकरण मांगा है। Justice A G Masih, justice Arun Monga व जस्टिस संदीप मुदगल की बेंच ने एक कानून बिंदु पर वरिष्ठ अधिवक्ता अनुपम गुप्ता से अधिनियम के संदर्भ में संविधान के अनुच्छेद 19 और अनुच्छेद इक्कीस के बीच संबंध के मुद्दे को स्पष्ट करने को कहा है। वरिष्ठ अधिवक्ता अनुपम गुप्ता आईएमटी मानेसर व अन्य याची पक्षों की तरफ से पैरवी कर रहे हैं, जिन्होंने रोजगार अधिनियम 2020 की संवैधानिक वैधता को चुनौती दी हुई है। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश अनुसार इस मामले पर 16 मार्च 2022 तक हाई कोर्ट ने फैसला देना है। तो जी हाँ, बड़ी खबर आ रही है इस वक्त की। तो 3 फरवरी को जस्टिस तिवारी की अध्यक्षता वाली पीठ ने राज्य में कानून के लागू करने पर रोक लगा दी थी, जिसके बाद हरियाणा सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर करके जस्टिस अजय तिवारी की पीठ पर यह आरोप लगाया कि उनको सुने बगैर यह आदेश पारित किया गया है। 17 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट ने आरक्षण न देने पर कंपनियों के खिलाफ कठोर कार्रवाई पर रोक लगाते हुए आरक्षण पर रोक के आदेश को रद्द कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि हाई कोर्ट ने अंतरिम रोक के फैसले में कारण नहीं बताया, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट को इस मामले में दोबारा सुनवाई करके चार सप्ताह में निपटारे का आदेश दिया था। मामले में फरीदाबाद गुरुग्राम के औद्योगिक संगठनों ने याचिका दायर करके हरियाणा में 15 जनवरी 2022 से लागू रोजगार गारंटी कानून पर रोक लगाने की मांग कर रखी है। रोजगार गारंटी कानून के तहत प्राइवेट सेक्टर की नौकरियों, खासकर उद्योगों में हरियाणा के युवाओं को पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण देने का प्रावधान है। तो फिलहाल 4 नवंबर को ये सुनवाई होने वाली है, बड़ी खबर है। तो फैसला रखा है सुरक्षित। इस वीडियो में इतनी दी जानकारी। धन्यवाद, जय हिंद।